मैं पंडित सुंदरमणि, प्राचीन शिव ठाकुर द्वारा मंदिर मणिमांजरा चंडीगढ़। 21 जून को जो ग्रहण लगने जा रहा है, अमावस के दिन, आषाढ़ अमावस के दिन, मिथुन राशि में और मृगशिरा नक्षत्र में घटित होगा। तो इस दिन जो योग बन रहा है, ये लगभग 25 साल पहले इस प्रकार का योग बना था, उन्नीस सौ पचानवे में, अक्टूबर मास में। और ये जो सूर्य ग्रहण है संपूर्ण भारत में दिखाई देगा। जो मिथुन राशि में ये ग्रहण लग रहा है, तो इस दिन ज्योतिष शास्त्र के अनुसार सूर्य चंद्रमा को राहु ग्रह पीड़ित कर रहा है और मृगशिरा नक्षत्र में ये ग्रहण घटित होगा। मृगशिरा जो कि मंगल का नक्षत्र है, मंगल मीन राशि में स्थित है, जो कि एक जलीय राशि है, जल तत्व की राशि है। और मंगल की जो दृष्टि पड़ रही है वो सूर्य, चंद्र और राहु पर पड़ रही है, जो कि जनजीवन के लिए अनुकूल नहीं है। और इस दिन एक योग ये भी बन रहा है कि जो छह ग्रह हैं वो बकरी अवस्था में रहेंगे। बुध, गुरु, शुक्र और शनि, राहु केतु तो पहले ही बकरी रहते हैं, लेकिन इन ग्रहों के कारण भी जनजीवन के लिए इतना अच्छा नहीं माना गया है। ग्रहण का जो टाइम है चंडीगढ़ में दस बजकर चौबीस मिनट बाईस सेकंड से, और इसका जो मध्यकाल रहेगा बारह बज के चार मिनट पर, और मोक्ष काल यानी कि समाप्ति काल जो रहेगा और एक बजकर अड़तालीस मिनट पर रहेगा। तो बृहत संहिता के अनुसार ग्रहण पर मंगल की दृष्टि पड़ने से जनजीवन के अल के लिए अनुकूल नहीं माना गया है। वाद विवाद, तनाव, प्राकृतिक आपदाएं और विशेषकर महिला वर्ग के लिए, व्यापारी वर्ग के लिए इतना अनुकूल नहीं है। यूपी, बिहार, कश्मीर, दिल्ली, मध्य प्रदेश और यमुना आदि, यमुना नदी के किनारे बसे हुए शहरों के लिए इतना अच्छा नहीं माना गया है, इसका कुछ अशुभ प्रभाव रहेगा। तो ग्रहण के दौरान हम भोजन करना, शयन करना ये वर्जित कहा गया शास्त्रों में। और इस दिन जो वृद्ध हैं, रोगी हैं और बच्चे हैं, इनके लिए कोई दोष नहीं लगता है। साथ में जो गर्भवती महिलाएं हैं उनको घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए, घर पर ही रहना चाहिए। और जैसे कि नुकीले कोई चाकू या इस प्रकार की सुई, इस प्रकार के हथियारों का प्रयोग नहीं करना चाहिए। सूर्य ग्रहण को नग्न आंखों से भी नहीं देखना चाहिए। इसके लिए आप टेलीस्कोप या धूप चाय का चश्मा या कोई अन्य वस्तु का सहारा लेकर देख सकते हैं कि इसी, क्योंकि इससे आँखों को जो है गलत प्रभाव पड़ता है। और इस सूर्य ग्रहण का जो दुष्प्रभाव है, इससे बचने के लिए हम मंत्र जाप कर सकते हैं, महामृत्युंजय का जाप कर सकते हैं। और जो महामं-, महामृत्युंजय का जाप नहीं कर सकते हैं वो ओम नमः शिवाय का जाप कर सकते हैं। साथ में भगवान सूर्यनारायण के मंत्र का जाप कर सकते हैं, हृदय आदित्य स्तोत्र का पाठ कर सकते हैं, सूर्याष्टक का पाठ कर सकते हैं। और ग्रहण समाप्त होने पर सूर्य का दान कर सकते हैं। दान का महत्व में इसमें बहुत बताया गया है। और इस दिन मंदिर के पट भी बंद रहेंगे, मूर्ति स्पर्श करना मना है। और जाप का इसमें बहुत ही महत्व बतलाया गया है। 21 जून 2020 को जो सूर्य ग्रहण लग रहा है मिथुन राशि पर मृगशिरा नक्षत्र में घटित हो रहा है, तो इस दिन राहु सूर्य चंद्रमा को पीड़ित कर रहा है। मृगशिरा नक्षत्र में घटित होगा। मृगशिरा नक्षत्र मंगल का नक्षत्र है जो कि मीन राशि में स्थित है और मंगल की दृष्टि सूर्य, चंद्र और राहु पर रहेगी, जो कि जनजीवन के लिए अनुकूल नहीं है। तो इस दिन ग्रहण से, इस दुष्प्रभाव से बचने के लिए हम भगवान सूर्यनारायण का मंत्र का जाप कर सकते हैं, हृदय आदित्य स्तोत्र का पाठ कर सकते हैं, सूर्य ग्रह का दान कर सकते हैं और ओम नमः शिवाय का जाप कर सकते हैं, महामृत्युंजय का पाठ कर सकते हैं, ओम घृणि सूर्याय नमः मंत्र का जाप कर सकते हैं। और जो 12 राशि हैं, 12 राशियों में किस प्रकार इस ग्रहण का प्रभाव रहेगा, वो इस प्रकार से है। मेष राशि के लिए सामान्य रहेगा, धन का लाभ रहेगा, कोई चिंता का विषय नहीं है। और वृष राशि के लिए धन हानि है, अत्यधिक खर्चे रहेंगे, धन पैसे का नुकसान हो सकता है। और मिथुन राशि के लिए इतना अच्छा नहीं है, क्योंकि मिथुन राशि में ग्रहण घटित हो रहा है। मिथुन राशि वालों को गाड़ी वाहन हर एक चीज़ में सावधानी बरतनी पड़ेगी, घर पर ही रहें तो बेहतर अच्छा होगा। और कर्क राशि को भी धन लाभ रहेगा, अच्छा रहेगा। और सिंह राशि के लिए भी अच्छा ही है, सामान्य है, लाभ रहेगा, कोई चिंता का विषय नहीं रहेगा। कन्या राशि वालों के लिए कष्ट रहेगा, शारीरिक कष्ट रह सकता है, घर पर ही रहें तो अच्छा है। गाड़ी वाहन सावधानी से चलाएं, किसी आपसी वाद विवाद में ना फंसें।
और जो तुला राशि है, तुला राशि वालों के लिए संतान की तरफ से कष्ट रह सकता है, मित्र दोस्तों की तरफ से सावधानी रखें। वृश्चिक राशि वालों के लिए शत्रु भय रह सकता है, घर परिवार में वाद विवाद हो सकता है। और जो मकर राशि है, मकर राशि वालों के लिए गुप्त चिंताएं रहेगी, गाड़ी वाहन भी सावधानी से चलाएं। कुंभ राशि है, कुंभ राशि के लिए अत्यधिक खर्चे रहेंगे, लड़ाई झगड़े से दूर रहें, गाड़ी वाहन भी सावधानी से चलाएं और शनि ग्रह का दान करें जब ग्रहण ग्रहण समाप्त हो जाएगा। मीन राशि वालों के लिए अच्छा बताया गया है, मीन राशि वालों की सामान्य स्थिति रहेगी, कोई चिंता का विषय नहीं है, धन लाभ रहेगा और समय अनुकूल रहेगा। हम अपने दर्शकों को बताना चाहेंगे कि सूर्य ग्रहण के इस दुष्प्रभाव से बचने के लिए आप भगवान सूर्यनारायण का मंत्र जाप कर सकते हैं, ओम घृणी सूर्याय नमः।
वो था जी हमें भी भरनी है है ही है वो लेकिन वो एक्चुअली
दूसरा भी मंत्र है, बीज मंत्र भगवान सूर्यनारायण का, ओम ह्रांग ह्रीं ह्रौं सा सूर्याय नमः।
इसमें जो कोविड नाइन्टीन
और भगवान विष्णु का भी मंत्र है, ओम रांग रामाय नमः। ये मंत्र 108 बार कर सकते हैं, जितनी भी माला कर सकते हैं वो अति उत्तम रहेगा इस ग्रहण के दौरान।
अगर हो गया सर।
और ओम नमः शिवाय महामृत्युंजय का भी पाठ कर सकते हैं तो बहुत अच्छा रहेगा। जिनको महामृत्युंजय का पाठ नहीं आता है वो ओम नमः शिवाय की माला का जाप कर सकते हैं, गायत्री मंत्र का जाप कर सकते हैं, ये अति उत्तम रहेगा। नमस्कार।